कि हेलो श्रेंड्स आपको हुमर्थ दिया गया था फिल इन दबलाइंग करने के लिए आए इसको देखते हैं क्या होगा आप करेक्शन कर लीजिएगा फिल इन दबलाइंग विद दा करेक्ट वर्ड्स यह आपका पेज नंबर टेन है पाला आपका यह है फुट प्रॉवाइड्स तो इसमें आपको फिल करना है दो आपसन है आप एनर्जी यहाँ आप फिल करोगे एनर्जी फुट प्रॉआइड्स एनर्जी नससरी टू कैरी वेरियस एक्टिविटी आफ लाइट फुट जो है लाइफ फुट जो है हमें एनर्जी देता है पुर्जा देता है जिससे हम ज़रूरी चीजों को ठीक है लाइफ के लिए ज़रूरी चीजों को कर सकते हैं भी देखें आप इस एटेन मोस्ट इन दा साउटर्न एन एस्टर्न पार्ट आफ आर कंट्री तो यहां पर दो आफ्सन है वीट और राइस एस्टर्न और साउटर्न पुर्वी और दच्छडी भाग के लोग अधिकांस चीज खाते हैं कौन सी चीज अधिकांस खाते हैं गेहूं खाते हैं कि इसने क्या फिल करेंगे राइस उसी आप देख में उच्छास्क प्लांटश प्रिपेर दियर ओन पुर्ड और दो आप्छन हैophone ए। अ powinthe फिल करेंगे। अधिकुम 지난 सब्सक्राइब दाल चिनी के बारे में दाल चिनी क्या होता है ग्रें से की स्पाइस है यह अनाज है की मशाला है तो सिनामोन जो है सब्सक्राइब देखें मिल्क मीट एन एक्स जो है वह जानोरों से मिलता है कि मानों से मिलता है तो इसका राइट अप्सन होगा इनिमल्स इसमें इनिमल्स फिल करेंगे question number two देखें, name for food item is provided by plant and animal, आपको for food items लिखना है, जो plant से मिलता हो, और animal से मिलता हो, तो पहले हम देखते हैं, plant से मिलने वाले for food items कौन से हैं, तो plant से wheat मिलता है, plant से rice मिलता है, apple मिलता है और carrot मिलता है, तो जो भी plant से चीज़ें मिलती है, उनको for, आपको लिखना है यापे for item, तो इस तरह से आप for item लिख सकते हैं, इसको आप plant से मिलने वाला change भी हो सकता है, लेकिन याप हमने चार लिया है, wheat, rice, apple, carrot, इसके अलावा आप और भी लिख सकते हैं, लेकिन क्यों for लिखना है, एनिमल से मिलने वाले for food item है, honey, milk, eggs, meat, honey, milk, eggs, meat, या एनिमल से मिलने वाले for food item है, question number third, name five plant leaves that we eat as vegetable, आपको five plants के name लिखना है, जिसके leaves को, पतियों को, vegetables के रूप में खाया जाता है, सब्जी के रूप में खाया जाता है, आपको इसके बारे में पढ़ाए थे, spinach, coriander, cabbage, lettuce, and basil, यह जो आपके five plants हैं, जिनके leaves को जो है, vegetables के रूप में, यूज किया जाता है, पहला है आपका spinach, coriander, cabbage, lettuce, and basil, यह आपका homework दिया गया था, यह आपका complete solution है, इसको आप correction कर लिजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में classification of animals के बारे में पढ़ेंगे, thank you,